दोस्तों नमस्कार, आप सभी कक्षा 9वीं से 12वीं तक के स्टूडेंट्स के टाइम टेबल आ चुका है ये अभ्यास परीक्षा का। देख सकते हो आप सभी, ये आपको देख सकते हो यहाँ पर लिखा है वर्ष 2024 के वार्षिक परीक्षा पूर्व अभ्यास के आयोजन विषयक, और ये आप लोगों के अभ्यास पेपर आ चुके हैं। आप लोगों को सभी विषय का जो अभ्यास पेपर है ये परीक्षा आपकी स्कूल में जारी की जाएगी। देख सकते हो कक्षा 9वीं से 12वीं तक की वार्षिक परीक्षा के पूर्व अभ्यास दिनांक आठ से आठ तारीख से, मतलब आपकी 8 जनवरी से लेकर के तो 13 जनवरी तक आपका अभ्यास जो कार्य है वो चालू रहेगा। मतलब आपकी ये अभ्यास परीक्षा का टाइम टेबल है, ऐसे मान सकते हो आप। और ये कक्षा 9वीं से लेकर के तो 12वीं तक के सभी विषय के जो पेपर हैं वो आप लोगों को उपलब्ध करा दिए जाएंगे। देख सकते हो 5 तारीख को सभी संलग्न दर्शाई गई सूची अनुसार प्रश्न पत्र उपलब्ध होंगे। 5 जनवरी के दिन सारे पेपर आ जाएंगे, दो दो सेट आएंगे, ये भी आपको मैं बता देता हूँ। देख सकते हो आप सभी विभिन्न विषयों के दो दो प्रश्न पत्र बाइलिंगुअल रहेंगे, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में। अब यहाँ पर आपको थोड़ी सी जानकारी और मैं दे देता हूँ। ये दिनांक 8 से लेकर के 13 तक की अवधि में प्रतिदिन उस दिनांक को दर्शाए विषय शिक्षक द्वारा 9वीं से 12वीं तक के विद्यार्थियों को प्रश्न पत्र हल करने हेतु एक दिवस पूर्व विषय कालखंड में दिए जाएंगे तथा उस हेतु मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। इसका मतलब आपको 8 तारीख से लेकर 13 तारीख तक विद्यालय में उपस्थित भी होना है, क्योंकि आपको वो पेपर उपलब्ध करवाएंगे और आपकी जो परीक्षा है ये उससे पहले का अभ्यास बहुत ही बेस्ट कार्य आपके लिए उन्होंने किया है। तो इसके लिए हमें बिल्कुल thanks भी बोलना चाहिए उच्च शिक्षा विभाग को। ठीक है, हमारा जो शिक्षा विभाग है उनको हमें धन्यवाद भी देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल सभी विषय के जो पेपर है ये उपलब्ध कराए जाएंगे 9वीं से लेकर के तो 12वीं तक। और ये टाइम टेबल भी मैं आपको बता देता हूँ, पूरा टाइम टेबल ये आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है कि कौन से दिन कौन सा पेपर आपका रहने वाला है। देख सकते हो 8 तारीख गणित, संस्कृत, अंग्रेजी, ठीक है, और उसके अलावा हिंदी, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान। अब ये आपको कालखंड अनुसार दिए जाएंगे, ये भी आप देख सकते हो। सबसे पहले तो यहाँ पर दस से दस पचास से बारह दस तक, और उसके बाद में तृतीय कालखंड देख सकते हो बारह दस से बारह पचास, चतुर्थ ये बारह पचास से एक तीस, और मध्य अवकाश होगा मतलब आधी छुट्टी, और उसके बाद में डेढ़ बजे से लेकर के तो तीन दस, फिर तीन दस से तीन पचास और तीन पचास से चार तीस तक अष्टम कालखंड। इस प्रकार से आप लोगों की वो परीक्षा लेंगे, जिसमें नौवीं दसवीं हेतु दिनांक आठ से लेकर के तेरह तक का, तो आठ तारीख रहेगा, फिर नौ रहेगा, फिर दस रहेगा, फिर ग्यारह रहेगा, उसके बाद बारह और तेरह, तेरह तारीख आपका सारा ख़त्म हो जाएगा, सारे जो भी जितने भी विषय हैं सारे विषय। तो दो दो सेट हैं, इसलिए आपको यहाँ पर पूरी जानकारी उन्होंने पहले ही बता दी है। जैसे एक सेट ये यहाँ पर आपको बारह बजे से दस बजे, मतलब बारह दस से तो बारह पचास तक दे दिया, तो यही इसका सेकंड सेट ग्यारह तारीख को ये दे रखा है, देखो उसी समय में, ठीक इस प्रकार से आपका ये रहने वाला है। तो ये नौवीं से दसवीं और अब ग्यारहवीं और बारहवीं का मैं बता देता हूँ, ये ग्यारहवीं और बारहवीं का आ चुका है पूरा। तो ग्यारहवीं बारहवीं का भी उन्होंने इसी प्रकार से रखा है, पहले अंग्रेजी का है, ठीक है, उसके बाद भौतिक इतिहास व्यवसाय, फिर गणित जीव विज्ञान अर्थशास्त्र, फिर अंग्रेजी, फिर भौतिक फिर भौतिक, फिर इतिहास व्यवसाय अध्ययन और गणित जीव विज्ञान अर्थशास्त्र। और ये समय जो दे रखा है आपके स्कूल टाइम में ही रहेगा, उन्होंने डिसाइड कर दिया है, मतलब दिन भर आप लोगों को अलग-अलग विषय के पेपर वो दिए जाएंगे, ठीक है ना, ताकि आपको सारे विषय के दो दो सेट पेपर उपलब्ध हो जाएं और आप वार्षिक परीक्षा में आप अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सकें।